Morning children. Today I am going to start lesson number 2, unit 2, plant world, class 1. Okay, plant around us. इसमें हम लोग पढ़ने जा रहे हैं types of plant, part of a plant, new plant grow from seed. ठीक है, ये टॉपिक्स हम लोग पढ़ेंगे। अब here you can see different kind of plant around you. आप जब अपने चारों तरफ देखते हो तो आप देखोगे बहुत डिफरेंट टाइप का प्लांट्स। ठीक है, यहाँ जिस तरह some are different shape and size, some are big, some are small, some are very big, some are medium, some leaves are very small, some are very big. अब यहाँ आपका दिया है इस पिक्चर में write B for big plant and S for small plant. तो जो बिग है उसको बी लिखेंगे, जो स्मॉल है उसको स्मॉल लिखेंगे। ओके, तो इस तरह आपको क्या करना है, इसको भर लेना है जो मैंने अभी बताया है। Now come to the other topic, types of plant. ठीक है, अब ये जो प्लांट है इनको हम लोग क्या करेंगे, चार ग्रुप में बांट देंगे। हमने बांट दिया है और उसके बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, plants are of different types, some plants are big while some are small. जैसे मैंने पहले ही बोल दिया, कुछ बहुत बड़े हैं, कुछ बहुत छोटे हैं, अलग अलग साइज के प्लांट्स हैं। ठीक है, नाउ यहाँ big plants are called trees. जो बड़े प्लांट होते हैं उनको हम लोग ट्रीज बोलते हैं। ठीक है, दे आर टॉल, वो लंबे होते हैं, स्ट्रांग मजबूत होते हैं। दे हैव हार्ड ट्रंक्स, उनका ये ये जो पार्ट है ना इसको बोलते हैं ट्रंक्स। ये ट्रंक भी बहुत हार्ड होता है, काफी आंधी आए तूफान आए ये जल्दी अपने मतलब हिलता नहीं है। ठीक है, ये बहुत ही स्ट्रांग होता है। ठीक है, इसको हम लोग आसानी से नहीं काट सकते हैं। तो ट्रंक मालूम चल गया, इसको हम लोग ट्रंक बोलते हैं। जैसे नीम ट्री है, बैंयन ट्री है और कोकोनट ट्री है। ओके, यहाँ small plants are called shrubs. ठीक है, वहां हमने ट्री पढ़ा था, हम्म, ये बिग प्लांट्स हैं। अब जो छोटे प्लांट्स हैं, ठीक है, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, श्रब्स। क्या बोलते हैं, श्रब्स। दे हैव थिन, पतला एंड वुडी स्टेम, उनका पतला और वुडी स्टेम होता है। यदि हम उनको तोड़े तो आवाज टूटने समय कट से आवाज आएगी और ये आसानी से टूट जाता है। ठीक है, जैसे कि कुछ प्लांट यहाँ दिखाए गए हैं, रोज प्लांट आप तोड़ोगे तो टूट जाता है आसानी से। कॉटन हो गया, हैबिस्कस हो गया। ठीक है, वुडी का मतलब होता है मेड ऑफ वुड, यानी वुड से बना हुआ, लकड़ी से बना हुआ। ठीक है, now The third one is some plants are smaller than shrubs. कुछ प्लांट जो होते हैं वो श्रब से भी छोटे होते हैं, उनसे भी छोटे होते हैं और उनका सॉफ्ट ग्रीन स्टेम होता है। उनका स्टेम जो होता है बहुत सॉफ्ट होता है, वो आसानी से हवा आने से झुक जाता है, नीचे बैठ जाता है। आ, हम आसानी से उसको ऐसे करके तोड़ सकते हैं एकदम आसानी से। तो इनको क्या बोलते हैं हम? हर्ब्स। ठीक है, अब ये हर्ब्स कौन कौन सा है? जिस तरह तुलसी का पेड़ देखते हो आप लोग, एकदम छोटा सा होता है, ज्यादा आंधी तूफान आए बारिश पड़ा तो ये क्या होता है, जमीन में सो जाता है। मिंट हो गया, पुदीना हो गया, कोरिएंडर हो गया, धनिया का, जैसे ही थोड़ी ज्यादा पानी पड़े कि ये जमीन में जाकर सो जाता है। तो ये बहुत ही कमजोर होता है, छोटा प्लांट होता है और इनका जो स्टेम होता है सॉफ्ट होता है और ग्रीन कलर का होता है। तो आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में मैं आगे आप लोगों को और पढ़ाऊंगी। Okay, bye.